anna hazare की सात मांगे जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। अनशन की राह पर anna hazare चल पड़े हैं। भूख हड़ताल पर जाने से पहले अन्ना राजघाट पहुंचे। अन्ना रामलीला मैदान से अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल कर रहे हैं। हालांकि उनकी प्रमुख मांगों में अभी भी लोकपाल विधेयक को पारित कराना शामिल है, लेकिन इसके अलावा भी वो छह अन्य मांगों को लेकर भूख हड़ताल पर बैठे हैं। anna hazare ने अनशन की शुरुआत से पहले केंद्र सरकार को संबोधित करते हुए कहा, प्रदर्शनकारियों को दिल्ली लेकर आ रही ट्रेन आपने कैंसिल कर दी। आप उन्हें हिंसा की ओर धकेलना चाहते हैं। मेरे लिए भी पुलिस बल तैनात कर दिया गया। मैं कई पत्र लिखे और कहा था कि मुझे सुरक्षा नहीं चाहिए, आपकी सुरक्षा मुझे बचा नहीं सकती। सरकार का धूर्त रवैया सही नहीं है। बता दें, anna hazare लोकपाल विधेयक को पारित कराने की मांग लंबे समय से करते रहे हैं। इसको लेकर उन्होंने 2011 में रामलीला मैदान में ही भूख हड़ताल भी की थी। इस दौरान उनके साथ अरविंद केजरीवाल, किरण बेदी, कुमार विश्वास और मनीष सिसोदिया जैसे साथी थे। हालांकि अभी तक इनके इस अनशन में शामिल होने की सूचना नहीं है। अन्ना का कहना है कि इस बार का अनशन 2011 से भी बड़ा होगा। जानिए क्या है anna hazare की सात मांगें। एक, किसानों के कृषि उपज की लागत के आधार पर डेढ़ गुना ज्यादा दाम मिले। दो, खेती पर निर्भर 60 साल से ऊपर उम्र वाले किसानों को प्रतिमाह पाँच हजार रुपये पेंशन। तीन, कृषि मूल्य आयोग को संवैधानिक दर्जा तथा संपूर्ण स्वायत्तता मिले। चार, लोकपाल विधेयक पारित हो और लोकपाल कानून तुरंत लागू किया जाए। पाँच, लोकपाल कानून को कमजोर करने वाली धारा 44 और धारा 63 का संशोधन तुरंत रद्द हो। छह, हर राज्य में सक्षम लोकायुक्त की नियुक्त किया जाए। सात, चुनाव सुधार के लिए सही निर्णय लिया जाए।